विद्यार्थियों, आज हम अध्ययन करेंगे कीन्स के उपभोग फलन की। जैसा कि इससे पूर्व के अध्याय में हम उपभोग फलन क्या है तथा औसत उपभोग प्रवृत्ति एवं सीमांत उपभोग प्रवृत्ति का अध्ययन कर चुके हैं। कीन्स का जो उपभोग फलन है वो एक मनोवैज्ञानिक अवधारणा मानी गई है तथा उनके अनुसार आमदनी के बढ़ने पर उपभोग उतना नहीं बढ़ता जितनी आमदनी बढ़ती है। उपभोग की वृद्धि आमदनी की वृद्धि से कम होती है। आमदनी की वृद्धि उपभोग और बचत की वृद्धि के रूप में विभाजित हो जाती है। तो जो कीन्स का उपभोग फलन है वो एक मनोवैज्ञानिक अवधारणा है। उनके अनुसार ये मानव का स्वभाव है कि जैसे जैसे उसकी आमदनी बढ़ती है उसका उपभोग भी बढ़ता है, लेकिन उपभोग उतनी तेजी से नहीं बढ़ता जितनी तेजी से आमदनी बढ़ती है, या उपभोग उतना नहीं बढ़ता जितनी की आमदनी बढ़ती है। तो इस संबंध में जो कीन्स ने अपने उपभोग फलन के संदर्भ में मान्यताएँ ली है, वो मान्यताएँ हैं जिनमें से पहली मान्यता है कि उपभोग केवल आमदनी पर निर्भर करता है। अन्य कई संस्थागत व मनोवैज्ञानिक घटक होते हैं, जैसे आय का वितरण, सामान्य कीमत स्तर, जनसंख्या की वृद्धि, फैशन, लोगों की रुचियाँ, उनकी आदतें, ये प्राय नहीं बदलते हैं, ये स्थिर रहते हैं। तो कीन्स ने अपने उपभोग फलन में इनको स्थिर मान लिया था, संस्थागत और मनोवैज्ञानिक घटकों को। अल्पकाल में ये तत्व स्थिर माने जा सकते हैं कीन्स के अनुसार, इसलिए उन, उनका कीन्स का जो अध्ययन है वो अल्पकाल से संबंधित है और अल्पकाल में उन्होंने इन सभी तत्वों को स्थिर मान लिया था। लेकिन आज के जो, आज का जो प्रावेगिक युग है, जो डायनेमिक युग है, इसमें अल्पकाल, अल्पकाल में भी कुछ सीमा तक परिवर्तन हो सकते हैं। लेकिन जब हम कीन्स के उपभोग फलन की बात करेंगे तो ऐसी स्थिति में इन्हें संस्थागत और मनोवैज्ञानिक घटकों को स्थिर मान लेंगे। फिर दूसरी कीन्स की उपभोग फलन की मान्यता है कि ये सामान्य दशाओं में ही लागू होता है। अब असामान्य दशाएँ कौन सी है? असामान्य दशाएँ जैसे युद्ध, तेज मुद्रास्फीति, महान आर्थिक मंदी आदि, जो ऐसी स्थिति होती है, यानी बहुत तेजी की स्थिति है या बहुत मंदी की स्थिति है, कीमतें तेजी से बढ़ रही है यानी मुद्रास्फीति तेजी से बढ़ रही है, युद्ध की स्थिति है, या किसी प्रकार के, मान लीजिए आजकल ये जो महामारी चल रही है, महामारी की स्थिति है, तो ऐसी असामान्य दशाओं में यह उपभोग फलन का नियम लागू नहीं होता है। तो ये केवल सामान्य दशाओं में ही लागू होगा।
क्योंकि असामान्य दशाओं की स्थिति में अर्थशास्त्र के दूसरे नियम भी लागू नहीं हो पाते हैं तो उपभोग फलन केवल सामान्य दशाओं में ही लागू होगा। तीसरी फिर कीन्स की मान्यता थी कि जो अर्थव्यवस्था है वो स्वतंत्र या मिश्रित अर्थव्यवस्था होनी चाहिए, तभी यह उपभोग फलन का नियम लागू होगा। जहाँ आर्थिक जीवन में सरकार का हस्तक्षेप कम से कम होगा तो कीन्स का उपभोग फलन का नियम उतना ही ज़्यादा लागू होगा। साम्यवादी अर्थव्यवस्थाओं में पर सरकारी नियंत्रण होता है। कीमत नियंत्रण और वितरण के नियंत्रणों के कारण नियंत्रित अर्थव्यवस्थाओं में सरकारी हस्तक्षेप अत्यधिक हो जाता है, जिसके कारण उपभोग फलन की क्रियाशीलता पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। तो उपभोग फलन एक मनोवैज्ञानिक नियम है और ये सामान्य दशाओं में क्रियाशील होता है। उपभोग को सामान्यतः आमदनी पर निर्भर माना जा सकता है, इसलिए जब आमदनी बढ़ती है तो उपभोग भी बढ़ता है, परंतु वह आमदनी की तुलना में कम बढ़ता है। और जो आमदनी होती है वो उपभोग और बचत दो हिस्सों में विभक्त हो जाती है। अब हम आते हैं कि कीन्स ने जो समीकरणों के माध्यम से बताया कि उपभोग फलन क्या है। जैसा हम ये पूर्व में भी पढ़ चुके हैं, उपभोग फलन होता है ए प्लस बी वाई। ए को हम कहते हैं अंतर्रोध या ऑटोनोमस कंजप्शन, स्वचालित उपभोग, जो शून्य आय होने पर भी किया जाता है। ये किस प्रकार से किया जाता है हम पूर्व में पढ़ चुके हैं। जो बी है वो है एमपीसी या उपभोग की सीमांत प्रवृत्ति, और आई वाई का मतलब है आमदनी, व्यय योग्य आमदनी या आमदनी। तो इस प्रकार से जो ए होता है, ये जो ए की राशि है ये हमेशा ही जीरो से ज्यादा होती है, ये जीरो या जीरो से कम माइनस में नहीं होती है। तथा जो एमपीसी है, एमपीसी हमेशा ही जीरो से ज्यादा होगी और एक से कम होगी। तो ये चीज यहाँ समझ लेना जरूरी है। ए ऑटोनोमस कंजप्शन है, स्वचालित उपभोग है, और इसकी राशि हमेशा जीरो से ज्यादा होती है। बी जो हमारी एमपीसी है या सीमांत उपभोग प्रवृत्ति है, ये हमेशा जीरो से ज्यादा और एक से कम होती है, यानी ये जीरो से लेकर एक के बीच में पाई जाएगी। दूसरा आते हैं हम एपीसी। एपीसी हमने देखा था, APC is equal to C बटा वाई, उपभोग बटा आय। तो यहाँ उपभोग बटा आय लिया है, तो अगर हम इसको सी is equal to, अगर हम is equal to कर दें तो ए बटा वाई प्लस बी हो जाएगा। ये इस प्रकार से होगा कि अगर हम इसको इस तरफ लाते हैं, है ना, C A plus B Y को सी बटा वाई हमने किया है, तो ऐसी स्थिति में हम वाई को इधर लाते हैं तो ये जो बी के साथ वाई है ये वाई से कट जाएगा वाई, और ए बटा वाई बच जाएगा, है ना। अगर हम वाई से सबको भाग दें इस उपभोग फलन को, सी को, जैसा कि मैं आपको बता देता हूं, C is equal to A plus B Y, इसको हम वाई से भाग देते हैं तो हमें इन्हें भी वाई से भाग देना पड़ेगा। ये वाई से वाई कट जाएगा और इस प्रकार से हमारे पास बच जाएगा ए बटा वाई प्लस बी। तो ये जो ऊपर आया है वो इस तरह से आया है। नेक्स्ट फिर हम आते हैं <clears throat> जो समीकरण है वो है सीमांत उपभोग प्रवृत्ति। जैसा कि हमने बताया था सीमांत उपभोग प्रवृत्ति डेल्टा सी बटा डेल्टा वाई, यानी उपभोग में परिवर्तन बटा आय में परिवर्तन, और इसको हम बी के द्वारा व्यक्त करते हैं, इसलिए is equal to be. जो वाई होता है वो हमने कहा था आय दो भागों में विभक्त हो जाती है, सी प्लस एस। सी का मतलब उपभोग और एस का मतलब बचत। अब हमें बचत की सीमांत प्रवृत्ति निकालनी है, अगर हमें एमपीएस निकालनी है तो ऐसी स्थिति में एमपीएस क्या हो जाएगी, वाई, अगर इसी समीकरण में अगर हम सी की जगह ए प्लस बी वाई रख दें तो हो जाएगा y is equal to A plus B Y plus S. फिर अगर हम एस को इस तरफ ले आते हैं और वाई को इस तरफ ले आते हैं, ए प्लस बी वाई और ये हो जाएगा A plus Y minus B Y, है ना, is equal to S हो जाएगा। नेक्स्ट हो जाएगा ए प्लस, चूंकि वाई दोनों में कॉमन है इसलिए वाई को हमने बाहर ले लिया है और अंदर रह जाएगा वन प्लस बी और बाहर आ जाएगा वाई। तो ये जो वन माइनस बी है यही बचत की सीमांत प्रवृत्ति है। तो एमपीएस हो जाएगा वन माइनस बी। तो इस प्रकार से हमने देखा कि जो हमारा एमपीसी होता है वो होता है बी, तो एमपीएस हो जाएगा वन माइनस बी, क्योंकि y is equal to C plus S. तो आमदनी की एक इकाई बढ़ने से बचत में कितनी वृद्धि होगी, वन माइनस बी की। चूंकि APC is equal to APS अब हो जाएगा माइनस ए बटा वाई, तो बचत की औसत प्रवृत्ति हो जाएगी माइनस ए बटा Y plus one minus B. तो इस प्रकार आमदनी के शून्य होने पर बचत भी माइनस में होगी, तो इसलिए ये बचत फलन हो जाएगा। अगर हम ये c is equal to बीस पॉइंट बीस plus zero point six Y जो हमने पहले के अध्याय में जब अध्ययन किया था औसत उपभोग प्रवृत्ति और सीमांत उपभोग प्रवृत्ति का, उसी समय यही लिया था और यही टेबल ली थी जो हमने दिखी थी, और किस प्रकार से हमने एपीसी और एमपीसी को निकाला था, जिसमें एमपीसी पॉइंट सिक्स स्थिर थी और एपीसी सी बटा वाई निरंतर घटते हुए थी। तो इस प्रकार से हमने एपीसी और एमपीसी निकाली थी। अब इसी आधार पर हम जो है S is equal to यानी बचत फलन जो है, बचत फलन is equal to minus बीस plus zero point four Y. अब आप देखिए, इसको आपको ये देखने पर पता चलेगा, एक बार मैं वापस पीछे जा रहा हूँ कि ये c is equal to बीस प्लस ज़ीरो पॉइंट छः वाई। तो अगर हम y is equal to C plus S करें तो अगर हम इस समीकरण को और इस समीकरण को जोड़ें तो ऐसी स्थिति में हमारे पास वन आएगा। किस प्रकार से मैं आपको दिखा देता हूं कि y is equal to C plus S, C था हमारा बीस प्लस पॉइंट सिक्स वाई, अब इसमें हम प्लस कर देते हैं s को तो हो जाएगा प्लस, और चूंकि ये माइनस है तो ये हो जाएगा माइनस बीस प्लस पॉइंट फोर वाई। तो अब देखिए बीस और बीस ये माइनस से माइनस कट गया है ना, और हमारे पास बच गया point six plus point four one Y, तो वाई बच गया। तो C plus S is equal to Y हो गया। तो इस प्रकार से इन दोनों का योग जो है वो वन आएगा। इसके आधार पर अगर हम सारणी बनाएं तो ये सारणी बनेगी हमारे पास। जब आई ज़ीरो है तो अगर हम y की जगह ज़ीरो रखते हैं तो ऐसी स्थिति में पॉइंट चार इंटू ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा और माइनस बीस बच जाएगी हमारे पास बचत। फिर दूसरी बार हम आते हैं तो आई जब पचास होती है तो पॉइंट चार इंटू पचास तो कितना हो जाएगा, पाँच चौक बीस, बीस हो जाएगा, तो माइनस बीस और प्लस बीस तो बचत ज़ीरो हो जाएगी। जब आई सौ हो जाती है तो पॉइंट चार इंटू सौ, वाई की जगह हम सौ रखेंगे तो ऐसी स्थिति में हो जाएगा चालीस, तो चालीस माइनस बीस प्लस चालीस तो is equal two plus का बीस बच जाएगा, जो प्लस की बीस की बचत हमारे पास आ चुकी है। इसी प्रकार हम लास्ट में आते हैं पाँच सौ पर वाई की जगह पाँच सौ रखते हैं तो चार पंजे बीस, तो ये हमारे पास कितना आ गया दो सौ, तो माइनस बीस प्लस दो सौ is equal to एक सौ अस्सी, तो बचत आ जाएगी एक सौ अस्सी। इसी प्रकार से अगर हमें एपीएस निकालनी है तो एपीएस में हमें जिस प्रकार से हम एपीसी निकालते हैं उसी प्रकार से उपभोग बटा आय होती है तो यहाँ बचत बटा आय हो जाएगी। क्योंकि बचत माइनस बीस है, इसमें ज़ीरो का भाग देंगे, किसी भी संख्या में ज़ीरो का भाग देंगे तो अनंत प्राप्त होगी, है ना। उसके पश्चात अगर हम आते हैं बचत है ज़ीरो, ज़ीरो में अगर हम किसी संख्या का भाग देंगे तो हमें ज़ीरो प्राप्त होगी, तो एपीसी ज़ीरो है। और इसी समय अगर हम उस दूसरी टेबल में देखें तो आपके एपीसी एक है यहाँ पर, है ना, तो एक प्लस ज़ीरो एक। इसी प्रकार से जब आई बढ़ करके सौ हो जाती है तो ऐसी स्थिति में बचत है बीस, तो बीस बटा सौ is equal to point two, फिर साठ बटा दो सौ पॉइंट तीन, फिर सौ बटा तीन सौ पॉइंट तीन तीन, फिर एक सौ चालीस बटा चार सौ पॉइंट तीन पाँच और एक सौ अस्सी बटा पाँच सौ पॉइंट तीन छः।
फिर आते हैं हम एमपीसी पर। एमपीसी है डेल्टा सी डेल्टा एस बटा डेल्टा वाई, यानी बचत में परिवर्तन बटा आय में परिवर्तन। प्रारंभ में हम छोड़ देते हैं, देखिए बचत में परिवर्तन ज़ीरो से बीस हुआ तो बीस हो गया, बीस बटा पचास। परिवर्तन कितना हुआ? पचास से सौ हुआ है तो ऐसी स्थिति में या ज़ीरो से पचास हुआ है। यहाँ ऊपर देखें माइनस बीस से ज़ीरो हुआ है तो इसका मतलब बीस बटा है बचत, है ना, तभी ज़ीरो हुई है। तो बीस बटा पचास चार, फिर देखें तो हम प्लस बीस हुई है बचत और आई भी पचास से सौ हुई है तो बीस बटा पचास, फिर पॉइंट चार, फिर आप देखिए बीस से साठ हुई है तो बचत हुई है चालीस और आय बढ़ी है सौ से दो सौ सौ रुपये तो ऐसी स्थिति में चालीस बटा सौ पॉइंट चार। इस प्रकार से अगर हम बचत में वृद्धि और आय में वृद्धि निकालेंगे तो एमपीएस हमारे पास स्थिर पॉइंट चार आएगी। तो इस प्रकार से पिछली टेबल में हमने देखा कि हमारी जो एमपीसी थी वो पॉइंट छः थी और यहाँ एमपीसी एमपीएस हमारी पॉइंट चार है। पॉइंट छः प्लस पॉइंट चार अगर हम दोनों को मिलाते हैं तो एक हो जाती है, आई के बराबर हो जाती है। तो इस प्रकार से हमने आज एमपीएस और एपीएस किस प्रकार से निकालते हैं ज्ञात किया है। और इन दोनों के आधार पर हम कह सकते हैं कि एपीसी प्लस एपीएस यानी उपभोग की औसत प्रवृत्ति प्लस बचत की औसत प्रवृत्ति is equal to one होती है तथा MPC plus MPS is equal to भी वन होती है। बचत की सीमांत प्रवृत्ति और उपभोग की सीमांत प्रवृत्ति दोनों को जोड़ें तो वन होगी। जैसे वहाँ पॉइंट सिक्स थी, यहाँ पॉइंट फोर है तो point six plus point four is equal to one. तो इस प्रकार से हमने और उपभोग एवं बचत की औसत एवं सीमांत प्रवृत्ति और उनमें आपस में क्या संबंध है को समझा है। नेक्स्ट हम आते हैं फिर कीन्स के अनुसार दिए गए अल्पकालीन और दीर्घकालीन उपभोग फलनों के बारे में। इसको हम एक रेखा चित्र के माध्यम से समझ सकते हैं। ये जो रेखा चित्र आपके सामने है, यहाँ नीचे ओ एक्स अक्ष पर आमदनी ली है हमने और ओ वाई अक्ष पर उपभोग लिया है, जिसको हमने सी से दर्शा रखा है। इस चित्र में जो S C F one, S C F two और एस सी एफ थ्री, ये जो तीन है, ये तीन अल्पकालीन उपभोग फलन है। जैसा उपभोग फलन हमने पहले देखा था किस प्रकार से M A P C is equal to M P C है ना, M P C less than A P C, तो जो अल्पकालीन उपभोग फलन थे, तो यहाँ हमने तीन अल्पकालीन उपभोग फलन लिए हैं और हमने एक रेखा दिखाई है y is equal to C, जो मूल बिंदु से गुजरती है और 45 डिग्री के अनुसार खींची गई है, जो आमदनी बराबर उपभोग को बताती है। जितनी आमदनी होगी उतना का उतना उपभोग हो जाएगा। शून्य बचत की स्थिति को भी दर्शाती है ये, क्योंकि जीरो से शुरू होती है। उसके ठीक नीचे हमने एल सी एफ रेखा खींची है, जो दीर्घकालीन उपभोग फलन को बतलाती है, long run consumption function, L C F का मतलब है। ये भी मूल बिंदु से गुजरती है, है ना। और ये जो एल सी एफ है ये निम्न किन किन बातों को व्यक्त करती है, तो इस पर आमदनी व उपभोग के परिवर्तन अनुपातिक होते हैं, यानी एक ही अनुपात में आमदनी और उपभोग में परिवर्तन होते हैं। अल्पकालीन उपभोग फलन में आमदनी उपभोग के परिवर्तन गैर अनुपातिक होते हैं। अल्पकाल में आमदनी और उपभोग के जो परिवर्तन होते हैं वो गैर आनुपातिक होते हैं, आनुपातिक नहीं होते हैं, जबकि दीर्घकाल में ये आनुपातिक होते हैं, जैसा कि एलसीएफ से पता चलता है। यहाँ चूँकि ये मूल बिंदु से निकल रही है, इसलिए यहाँ APC is equal to MPC होती है है ना। जो उपभोग फलन मूल बिंदु से निकलता है उसमें एपीसी और एमपीसी दोनों ही समान होते हैं, ये हम पूर्व देख चुके हैं। लेकिन यहाँ पर एलसीएफ में उपभोग की सीमांत प्रवृत्ति एक से कम होगी, है ना, जैसे पॉइंट नाइन हो सकती है, जीरो पॉइंट नाइन टू हो सकती है, क्योंकि एक के बराबर होने पर y is equal to C रेखा बन जाएगी। अगर ये एक के बराबर हो जाती है तो y is equal to C हो जाएगा, यानी जितनी की जितनी आय बढ़ी है उतनी की उतनी उपभोग पर खर्च कर दी गई है। चूँकि लेकिन ये एलसीएफ रेखा y बराबर c रेखा के नीचे है, जिसका मतलब ये है कि एमपीसी हमेशा ही एक से कम होगी। वो पॉइंट नाइन भी हो सकती है, पॉइंट एट भी हो सकती है, पॉइंट नाइन नाइन हो सकती है, लेकिन वन नहीं हो सकती। और फिर एलसीएफ रेखा पर ए बिंदु जो है O A one, O A one जो आमदनी है पर उपभोग ए ए वन के बराबर है। ओ बी वन आमदनी का जब स्तर है तो उपभोग बी बी वन के बराबर है, तथा ओ डी वन आमदनी पर उपभोग डी डी वन के बराबर होता है। ए बी व डी बिंदुओं पर एपीसी बराबर एमपीसी होती है, यह इसके प्रत्येक बिंदु पर एपीसी और एमपीसी समान होगी। तो इस प्रकार से अल्पकालीन उपभोग फलन और दीर्घकालीन उपभोग फलनों का हमने अंतर देख लिया, है ना। अल्पकालीन उपभोग फलनों में एमपीसी लेस देन एपीसी होती है, है ना, कभी भी समान नहीं होती है। जबकि दीर्घकालीन जो उपभोग फलन हमने बनाया है एलसीएफ, यहाँ एपीसी बराबर एमपीसी होगी और एमपीसी हमेशा ही एक से कम होगी। ये ध्यान रखने योग्य बातें हैं, तो आप इनको ध्यान रखें।